Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ढाबा स्टाइल चटपटी bhindi masala recipe, जिसे बनाना बहुत ही ईजी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये bhindi बनाना। Masala bhindi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम bhindi ली है, जिनको अच्छे तरीके से धो लिया है और इनमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। कपड़े से पोंछकर इनका पानी बिल्कुल मैंने सुखा दिया है। अब हमें bhindi को कट करना है, तो इसके लिए सबसे पहले bhindi के आगे और पीछे का हिस्सा आपको हटा देना है और बीच में इसमें कट का निशान लगाना है। इस तरह कट का निशान बीच में लगाने से bhindi में अंदर तक मसाला भर जाएगा और masala bhindi बहुत ही टेस्टी बनेगी। अगर कोई bhindi बड़ी है तो आप उसके टू पीस भी कर सकते हैं। अब इसी तरीके से मैं सारी bhindi को कट करके तैयार करूँगी। आगे पीछे का हिस्सा हटा रही हूँ और बीच में कट का निशान मैं लगा रही हूँ। अब ये सारी bhindi मैंने तैयार कर ली। अब इनमें मैं डाल रही हूँ मसाला। तो एक चौथाई चम्मच डाला है हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच नमक और आधा चम्मच हम इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे, जिससे ये bhindi बिल्कुल भी लेस नहीं छोड़ेगी और बहुत ही अच्छी bhindi बनेगी। इस तरह मसाला डालने से masala bhindi बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब इस मसाले को अच्छी तरीके से bhindi में मिक्स कीजिए। ये मसाला अच्छी तरीके से चिपक जाएगा bhindi पर। और अब हमें bhindi को करना है शैलो फ्राई। इस तरह मसाला लगाकर शैलो फ्राई करने से बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी। अब मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखी है और इसमें थोड़ा सा ऑयल गर्म किया है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो उसमें ये मसाला लगी हुई bhindi डाल दें। अब bhindi को लगातार चलाते हुए आपको इसमें शैलो फ्राई कर लेना है। bhindi को लगातार चलाते रहिए ताकि से ये सभी तरफ से एक जैसी फ्राई होके तैयार हों। आप चाहें तो bhindi को डीप फ्राई भी कर सकते हैं। लगभग तीन चार मिनट तक हम इन्हें इसी तरह लगातार चलाते हुए शैलो फ्राई करेंगे। इससे क्या होगा कि bhindi लगभग 50% के करीब इसी में पक जाएंगी और इसमें हम मसाला डाल ही चुके हैं तो अंदर तक मसाला चला जाएगा, bhindi अच्छी तरह तैयार हो जाएंगी। अगर आपको ये bhindi masala की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अब यहाँ पर ये bhindi आधी कुक हो चुकी हैं, मैंने इनको शैलो फ्राई कर लिया है, तो बस इन्हें अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से सभी bhindi को आप प्लेट में निकाल लीजिए। अब ये जो कढ़ाई में ऑयल बचा है इसी में हम थोड़ा सा ऑयल और ऐड कर देंगे और फिर हम इसी में सब्ज़ी बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा ऑयल और मैं डाल रही हूँ, लगभग ढाई टेबल स्पून के करीब ऑयल है ये। अब ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म होने दें। मैंने यहाँ सरसों के तेल का यूज़ किया है, आप जो भी कुकिंग ऑयल पसंद करते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डालें आधा चम्मच जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग। और अब मैंने यहाँ पर दो प्याज लिए हैं जिनको बारीक चॉप कर लिया है, वो इसमें ऐड किए हैं। अब हमें प्याज को लगातार चलाते हुए भून लेना है। यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखा है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी लहसुन। तो पाँच छः लहसुन की कलियाँ ली हैं जिनको ग्रेट किया है, वो इसमें ऐड कर दिए हैं। दो इंच के अदरक का टुकड़ा, इसे भी ग्रेट करके ऐड किया है।
और अब इन्हें इसमें हम मिक्स करेंगे और प्याज के साथ ही इनको भून लेंगे। मसालों को लगातार चलाते हुए भून लीजिए। अब इस स्टेज पर मैं इसमें ऐड करूँगी एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, जिससे अच्छा टेस्ट आएगा इसके अंदर। अब हरी मिर्च को इसमें मिक्स कीजिए और इसे थोड़ा सा भून लीजिए। अब मैंने गैस का फ्लेम लो कर दिया है। जब तक ये प्याज भुन रहा है तब तक हम इसके लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ एक कटोरी में मैंने एक चम्मच बेसन डाला है, एक चम्मच डाला है धनिया पाउडर और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, क्योंकि नमक हम पहले भी भिंडियों में डाल चुके हैं, एक चौथाई चम्मच हल्दी, क्योंकि हल्दी भी हम पहले भिंडी में डाल चुके हैं, इसलिए ज़्यादा हल्दी ना डालें। अब अब इन मसालों को अच्छी तरीके से आपको मिक्स कर लेना है। और इधर जो हमारी प्याज भुन रही थी वो भी अच्छी तरह भुन के तैयार हो गई है। तो इसमें हम ये मसाला ऐड करेंगे। अब मसाले को इसमें अच्छी तरीके से मिक्स करें और इसे लगातार चलाते हुए दो मिनट तक भून लें। हमने इस मसाले में बेसन का यूज़ किया है, जिससे ये bhindi masala बहुत ही टेस्टी बनेंगी। अब हमें बेसन को अच्छे से भूनना है ताकि ये बिल्कुल कच्चा ना रहे। आप एक बार इस तरीके से ये bhindi masala बना के देखिए, सच में आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। अब यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि जो मसाला है अच्छी तरीके से भुन गया है, मसाले से ऑयल सेपरेट हो रहा है। तो बस इस स्टेज पर अब हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। मैंने यहाँ पर ये दो टमाटर की प्यूरे बना के रखी हुई है। टमाटर को मिक्सी के जार में डालकर पीस कर तैयार किया है। तो ये हमें प्यूरे इसमें ऐड कर देनी है। अब इसे अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है और इसे भूनना है। मसाले को अब फिर से हमें ऑयल सेपरेट होने तक भूनना है। तो गैस का फ्लेम अब मैंने यहाँ मीडियम किया हुआ है और मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से हमें पकाना है मसाले को। अब मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। अब यहाँ पर मसाले को हमने दो तीन मिनट तक अच्छी तरह भून लिया है और इससे ऑयल सेपरेट होने लग गया है, है ना। बहुत ही अच्छा हमारा मसाला भून के तैयार हुआ है। तो अब इस स्टेज पर हमें इसमें एक ख़ास चीज़ और ऐड करनी है जो आपकी भिंडी के टेस्ट को बहुत ही बढ़ा देगा। तो हम इसमें यहाँ डाल रहे हैं चार चम्मच दही। दही को अच्छे से फेंट लिया है। ताज़ा दही का यूज़ करना है, खट्टा दही आपको नहीं लेना है। जब आप ग्रेवी में दही ऐड करें तो गैस का फ्लेम आपको लो रखना है। लो फ्लेम पर इसमें दही ऐड करें और दही ऐड करते ही इसे लगातार चलाएं। इसे लगातार तब तक चलाना है जब तक कि इसमें अच्छे से उबाल ना आने लग जाए, वरना दही फट जाएगा। दही को फटने से बचाने के लिए इसे लगातार चलाना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ पर मैं इसे लगातार चला रही हूँ। ये आप देख सकते हैं ग्रेवी अच्छी बन के तैयार हुई है, दही बिल्कुल भी नहीं फटा है। इससे अब ऑयल सेपरेट हो रहा है, इसका मतलब जो ग्रेवी है अच्छी तरीके से पककर तैयार हो गई है। ये आप देख सकते हैं कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है इसका। मसाला एकदम परफेक्ट भुन के तैयार हो गया है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है मसाले से। तो बस अब इस मसाले में हम डालेंगे थोड़ा सा पानी।
थोड़ा सा पानी मैंने इसके अंदर डाल दिया है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा सा ही। अब इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे और इसे हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। ये देखिए अच्छी तरीके से इसमें उबाल आ गया और अब जो हमने bhindi तैयार करके रखी हुई थी वो इसके अंदर मैंने ऐड कर दी हैं। अब इन्हें मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए और इन्हें हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे।
हमने bhindi को शैलो फ्राई करते समय 50 परसेंट ही कुक किया था, अब पूरा कुक करना है। तो इसके लिए अब bhindi को आप कवर कर दें और चार पाँच मिनट तक पकने दें।
बीच में मैं इसे दो मिनट बाद एक बार चला रही हूँ, भिंडियों को ऊपर नीचे कर रही हूँ ताकि से ये जले नहीं। ये देखिए, इन्हें हमें लो फ्लेम पर ही पकाना है, हाई फ्लेम पर या मीडियम फ्लेम पर ना पकाएं वरना सब्ज़ी जल जाएगी। bhindi बहुत जल्दी पक जाती है, ज़्यादा टाइम नहीं लेती हैं। तो ऊपर नीचे इस तरीके से करने के बाद फिर से मैं इसे कवर कर देती हूँ और अब दो तीन मिनट बाद चेक करेंगे हम इसे। तो अब मैं इसे फिर से ओपन कर रही हूँ, चेक कर लेते हैं कि सब्ज़ी बनी है या नहीं। तो ये देखिए, सब्ज़ी में ऑयल सेपरेट हो रहा है, bhindi सॉफ्ट हो चुकी हैं, bhindi अच्छी तरीके से मसाले से कोटेड है, एकदम परफेक्ट ये सब्ज़ी बनके तैयार हुई है। तो बस इस सब्ज़ी में अब हमें डालना है एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इन दोनों को सब्जी में अच्छे से मिक्स कीजिए और गैस का फ्लेम ऑफ कीजिए और इस सब्जी को आप गर्मा-गर्म सर्व कीजिए।
इस सब्जी को आप पूरी पराठे, चपाती, नान किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हैं। ये देखिए बनी है ना एकदम परफेक्ट होटल ढाबा स्टाइल हमारी bhindi masala. तो आप भी अपने घर पर इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।